जय माँ, श्री श्री MA ANANDAMAYEE, लेखिका श्री गुरुप्रिया देवी। अनुसंधान। इससे कहती हूँ, निंदा से न तो डरो और न कुपित हो जाओ। माँ तो कहती है, किंतु हम उसका पालन कहाँ कर सकते हैं। एक काला ज्वर पीड़ित लड़के का वृत्तांत। एक घटना और घटी थी। हमारी ही एक आत्मीया अपने बीमार लड़के को लेकर हमारे टिकाटुली के मकान में आई। लड़के की काला ज्वर से शोचनीय अवस्था थी। उन्होंने माँ का वृत्तांत सुना था। पिताजी ने उनसे कहा, मेरे मकान में दो प्रकार की चिकित्सा होती है। यदि डॉक्टरी चिकित्सा कराना हो तो उसकी व्यवस्था कर देता हूँ, और यदि विश्वास हो, हो तो माँ के निकट छोड़ दो। यदि बचना होगा तो उसी से बच जाएगा। दो एक दिन विचार कर उन्होंने माँ का प्रसाद खिलाकर रखने का ही निश्चय किया। माँ भोग के लिए टिकाटुली के मकान में आई थी। माँ का भोजन हो गया था। हमारी आत्मीया ने जाकर लड़के के लिए प्रसाद चाहा। माँ चुप रही। भोलानाथ जी उठ गए। माँ सहसा उठते समय एक एक ग्रास भात लेकर उस लड़के की माँ के हाथ में देकर ही उठ पड़ी। इस तरह प्रसाद पाकर उन्होंने बड़ी श्रद्धा से लड़के को खिलाया। आश्चर्य की बात है कि लड़का धीरे धीरे चंगा हो गया। कई वर्षों के बाद लड़के के पुनः अस्वस्थ होने पर वे फिर ढाका आई, किंतु उस समय माँ ढाका न थी। लड़के की चिकित्सा चलने लगी। वे बड़ी गरीब थी। वे ढाका में हमारे ही मकान में रही। कुछ दिन बाद माँ ढाका आई। हम लोगों ने शाहबाग में माँ से लड़के का वृत्तांत कहा। कहते ही माँ बोली, घर भेज दो, वह लड़का बचेगा नहीं। यदि बच जाए तो भगवान की विशेष कृपा समझो। हम लोगों ने कहा, गरीब आदमी है, यहाँ चिकित्सा हो रही है, गांव जाकर क्या करेगा। कुछ दिनों की चिकित्सा के बाद उसका शरीर खूब अच्छा हो गया। हम लोगों ने सोचा भगवान ने विशेष अनुग्रह से बच गया है, किंतु सहसा एक दिन स्कूल से आकर वे स्कूल स्कूल से आकर के इंटू ब्रैकेट वमन दस्त होने लगे और दूसरे दिन लगभग नौ बजे के समय पर वह चल बसा। माँ उस समय ढाका में न थी। क्षय रोगी का वृत्तांत। फिर एक दिन घटना और घटी। एक क्षय के रोगी को उसके आत्मविश्व उसके आत्म आत्मीय जन माँ का नाम सुनकर गांव से शाहबाग ले ले आए। माँ के निकट आत्मीयों ने प्रार्थना की कि माँ, हम शाहबाग से रोगी को चंगा किए बिना कदापि नहीं ले जाएँगे। नाच घर के निकट जो दो गोल कमरे थे, उसमें से एक में उस समय माँ सोती थी। दूसरा कमरा उन लोगों को रहने के लिए दिया गया। कुछ दिनों के बाद एक दिन नाच घर में कीर्तन हो रहा था। उसमें माँ की खूब भावावस्था हुई। उक्त अवस्था में कपड़ा ठीक नहीं रहता है, यह समझकर मैं कपड़े का आंचल कमर में खूब कसकर बाँध देती। सिर पर वस्त्र न रहता। नेत्र मुख की तो वह ज्योति क्या सुंदर दिखाई देती। उसका भाषा द्वारा वर्णन करना असंभव है। जितनी देर तक उक्त भाव रहता, कपड़ा भी वैसा ही रहता। कीर्तन में शरीर की विविध प्रकार की क्रियाएँ हो रही थी। कुछ देर बाद भावावस्था में ही सर्वसाधारण की अगम्य भाषा में मधुर स्तोत्र आदि हुए। तदुपरांत माँ स्थिर भाव से बैठकर बोली, उसे इंटू ब्रैकेट अर्थात उक्त क्षय रोगी को यहाँ ले आओ। रोगी के रोगी के साथ पाँच सात आदमी थे। वे उठाकर उसे कीर्तन में ले आए। कीर्तन उस समय रुक गया था। माँ जरा घबराहट के साथ बोली, यहाँ पर उससे लोटपोट लेने को कहो। किंतु आश्चर्य की बात है, वह आदमी स्वयं लेट नहीं पा रहा था। साथ के आदमी पकड़कर लिटा दे, सो भी नहीं कर रहे थे। न मालूम कैसे सबके सब अप्रतिम हो गए थे। माँ ने दो तीन बार कहा। रोगी ने स्वयं लेटने की कोशिश की, किंतु लेट न सका। माँ चुप हो गई। पीछे माँ ने कहा, देखा, कहने पर भी नहीं हुआ। सब लोग मिलकर भी तो लिटा सकते थे, किंतु वह नहीं हुआ। जो कुछ होना है, वह होगा ही। तदुपरांत माँ ने उन्हें घर लौट जाने को कहा। वे रवाना हो गए। रास्ते में ही रोगी मर गया। योगेश राय की घटना। एक दिन कीर्तन में एक विशेष घटना घटी। टिकाटुली के नृपेंद्र चंद्र घोष के साथ योगेश चंद्र राय नाम के एक सज्जन कभी कभी शाहबाग आते थे। वे ढाका में ही नौकरी करते थे और विवाह उन्होंने नहीं किया था। वे माँ के संबंध में अच्छे अच्छे गाने गाते थे। शाहबाग में कीर्तन में विशेष सहयोग देते न थे, एक किनारे चुपचाप बैठे रहते थे। बहुत देर तक अकेले एकांत में श्यामा संगीत या कोई गाना गाते थे। एक दिन कीर्तन हो रहा था। माँ की भावावस्था प्रचुर मात्रा में ही हो रही थी। सारे नाचघर में घूम रही थी। कभी उग्र मूर्ति, कभी अति शांत आनंदमय मूर्ति, विविध प्रकार की क्रियाएँ आसन आदि हो रहे थे। माँ घूमते घूमते सहसा योगेश बाबू के कंधे पर चढ़कर खड़ी हो गई। वे स्वाभाविक रूप से ही चुपचाप बैठे रहे। कुछ देर बाद माँ उतर पड़ी और घूमते घूमते दूसरी ओर चली गई।
सभी योगेश बाबू के भाग्य की सराहना करने लगे। उनसे पूछा गया, माँ के कंधे पर चढ़कर खड़ी होने पर उन्हें कैसा लगा? उन्होंने कहा, एक नन्ही बच्ची के कंधे पर चढ़ने पर जैसा प्रतीत होता है, वैसा ही प्रतीत हुआ। तब तक माँ का घूंघट भली भांति उठा न था। बोलते समय बहुत लंबा घूंघट काटकर बोलती थी। कुछ दिनों के बाद सुनने में आया कि योगेश बाबू संन्यासी होकर कहीं बाहर चले गए हैं। मैंने माँ से आकर कहा, माँ बोली, गया है, फिर आएगा। मेरी समझ में कुछ नहीं आया। एक वर्ष के बाद योगेश दादा लौट आए। उस समय सारी घटना सुनी। घटना यूँ है, एक दिन वे शाहबाग आए। माँ उस समय भी अपरिचित पुरुषों के साथ विशेष बात नहीं करती थी। भोलानाथ जी की मार्फत माँ ने उन्हें वह आदेश दिया था, एक वर्ष किसी तरह का संबल लिए बिना इंटू ब्रैकेट अर्थात अपने संग रुपये पैसे लिए बिना नाना स्थानों में घूम आओ। जाने के पहले अपनी माता के दर्शन कर सिर तथा दाढ़ी मूछ मुंडा कर जाना। फिर एक वर्ष के बीच हजामत न बनाना। एक वर्ष के बाद आकर मेरे साथ भेंट करना। अवकाश लेकर जाना एवं तुम्हारा मासिक वेतन जिस तरह यहाँ जमा हो वैसा प्रबंध करना। उक्त आदेश पाकर वे चले गए एवं माँ के निर्देशानुसार काम करके पूरे एक वर्ष के बाद आकर शाहबाग में वे पुनः माँ के चरणों के निकट उपस्थित हुए। उस दिन देखा, वे योगेश बाबू अब नहीं है। उस समय उनके लंबे बाल और दाढ़ी थी। माँ ने उनसे अपनी इस अवस्था का एक फोटो उतरवा कर बाल और दाढ़ी मुंडवा डालने के लिए कहा एवं पहले की नौकरी संभालने का आदेश देकर बोली, इस समय यहीं तक रहो, जैसा होगा देखा जाएगा। आगे कह दिया, यदि इस एक वर्ष के भीतर कहीं मेरे साथ भेंट हो तो समीप में न आना। आगे चलकर यही रमना आश्रम में अन्नपूर्णा मंदिर के पुजारी हो नौकरी का त्याग कर आश्रम के ब्रह्मचारी हुए। प्रायः प्रतिदिन ही शाहबाग में कीर्तन होता था। सभी कीर्तनकारियों का दल आकर पाला गा जाता था। माँ नित्य नूतन लीला कर रही थी। एक दिन भोजन करने के पूर्व माँ ने कहा, खुकुनी, मुझे कपड़ा पहना दे तो। यह कहकर हाथ जोड़कर खड़ी हो गई एवं मंद मंद मुस्कुराने लगी। भोलानाथ जी बोले, क्या तुमने अपने साथ से कपड़ा, अपने हाथ से कपड़ा पहनना भी बंद कर दिया है? माँ ने कहा, नहीं, आज उससे कह रही हूँ। मैं महिलाओं के समान ठीक तरह से कपड़ा पहन, पहनना नहीं जानती हूँ। इसी से माँ वह कह रही है, ऐसा मुझे प्रतीत हुआ। मैंने बहुत सोच विचार कर पहना दिया, किंतु देखा तो उल्टा हो गया था। माँ ने हँसते हँसते कहा, आज वह उल्टा ही पहन कर रहूँगी। पिताजी ने कहा, वह न तो खिलाना जानती है, न कपड़ा पहनाना जानती है, किंतु अपने हाथ से ही तुम सब व्यवस्था करती हो। माँ ने धीरे से कहा, जो अपना नहीं जानता है, मैं उसी से ग्रहण करती हूँ। यह बात इतने धीरे धीरे कही कि मेरे सिवा शायद किसी दूसरे ने नहीं सुनी। मैं माँ के पास ही खड़ी थी, इसलिए मैं सुन पाई। मैंने सोचा, माँ कौन है, इस बात से ज्ञात होता है। इस कथन से माँ ने अपने मुख से ही अपना स्वरूप प्रकट कर दिया। माँ अनेक अवसरों पर कहती, तुम लोगों के शुद्ध और पवित्र भाव से रहने पर ही मैं स्वस्थ रहूँगी। तुम लोगों का शुद्ध भाव ही मेरी पुष्टि करेगा। बाहर के खाने से कुछ न होगा। इस कथन से ही हमें आश्चर्य होता। हम सोचते, सबका शुद्ध भाव ही मेरे शरीर का पोषण करेगा। कौन ऐसी बात कह, बात कह सकता है? भक्तजनों का आगमन। काशी से जितेंद्र चंद्र मुखोपाध्याय जी ने आकर माँ के दर्शन किए। कीर्तन में माँ की भावावस्था देखकर वे अचंभे में पड़ गए। कई दिन बाद संभवतः पूजा की छुट्टियों में श्री वीरेंद्र बाबू मुखोपाध्याय जी ने आकर माँ के दर्शन किए। उन्हें पहले से ही पिताजी के द्वारा माँ का वृत्तांत ज्ञात ज्ञात था। वे भी माँ के दर्शन कर मुग्ध हुए। वे प्रतिदिन शाहबाग जाकर बहुत देर तक माँ के निकट रहते। नाना प्रकार के प्रश्न और उनकी मीमांसा। दिन में माँ बहुधा पड़ी रहती, रात्रि होती ही निद्रा रहित हो उठती। माँ अक्सर रात्रि में विशेष सोती न थी। यदि हम लोग रहते तो हम लोगों के साथ वार्तालाप कर अपनी इच्छा अनुसार घूम घूम कर रात्रि व्यतीत कर देती। यदि कोई न भी रहता तो टहल कर या बैठे बैठे रात बिता डालती। रात में बहुत स्पष्ट रूप से बातें करती। वीरेंद्र दादा, अटल दादा आदि अनेक जटिल विषयों में प्रश्न करते। माँ सहज और सरल भाषा में उन प्रश्नों का उत्तर समझा देती। ये उत्तर से खूब संतुष्ट होते, किंतु कभी कभी विशेष बातें न होती, क्योंकि सब लोग जिन सब प्रश्नों को मन में सोचकर आते, माँ के निकट आते ही उन सबको भूल जाते। रात को ही बातें करने की सुविधा होती थी। माँ उसी समय विशिष्ट स्पष्ट भाषा में सब कुछ कहती। स्मरण नहीं रहता है, यह सोचकर कितने ही प्रश्न एक दिन जितेंद्र दादा ने रात में जाकर माँ से पूछे। माँ ने अपनी स्वाभाविक भाषा में उनकी पूरी मीमांसा कर दी।
रात्रि में वीरेंद्र दादा, अटल दादा और हम कई लोग माँ के साथ बैठते थे। माँ आसन लगाकर बैठती थी, कितनी ही सुंदर सुंदर बातें कहती थी। सब लोग मंत्रमुग्ध होकर सुनते थे। एक दिन वीरेंद्र दादा ने कहा, अच्छा माँ, ये जो सब नित्य नए नए लोग आ रहे हैं, इन सबको देखकर तुम्हारे मन में क्या आता है? माँ ने हंसते हुए तुरंत ही जवाब दिया, कोई भी नया नहीं है, सभी अति परिचित प्रतीत होते हैं। फिर दूसरे दिन और पूछा गया, सभी के मन का भाव क्या सदैव तुम्हारी दृष्टि में भासता है? माँ ने कहा, नहीं, सदा सबके मन का भाव नहीं भासता, तो भी जब जिधर दृष्टि जाती है तुरंत स्पष्ट रूप से देख लेती हूँ। जैसे क ख अक्षरों को तुम सब लोग जानते हो, किंतु सदा ही क्या वे तुम्हारी दृष्टि में भासते हैं? किंतु जिस समय जिसका स्मरण करते हो तुरंत ही वे हृदय में भासित हो उठते हैं। बस वैसे ही समझो, वह भी एक दृष्टिकोण की बात है। सदा सबको देख देखकर भी न देखे हुए की तरह व्यवहार हो सकता है। ख्याल का मतलब और क्या है? फिर एक दिन चर्चा चली, अवतार और साधक में क्या भेद है? साधारण लोग उन, उन्हें कैसे पहचाने? माँ कुछ देर तक शांत भाव से पड़ी रही। माँ बातें करते करते कुछ देर चुप होते ही या तो पड़ी रहती, नहीं तो स्थिरता के साथ बैठी ही रहती। कभी कभी माँ का बोल बाहर न निकलता। उस दिन भी कुछ देर पड़ी रहकर उठ बैठी, बोली, यदि वे अपना स्वयं परिचय न दे तो साधारण लोगों के निकट उन्हें पहचानने का उपाय नहीं है। फिर थोड़ी देर बाद बोली, जो साधक है वे किसी एक नियम में या कई नियमों में अपने को बांधे रखते हैं, किंतु जो अवतार है वे किसी भी नियम के अधीन नहीं रहते। यद्यपि सब कुछ भली भांति उनके भीतर हो जाता है, किंतु वे किसी में भी बद्ध नहीं रहते। ध्यान से देखने पर उनकी पहचान हो जाती है। हाँ, साधारण लोगों का पहचानना अवश्य मुश्किल है। यह कहकर कुछ देर बाद बातचीत के सिलसिले में माँ ने अपनी अवस्था की बात कही। इस शरीर के अंदर न जाने कितनी नियम क्रियाएं हुए जा रही है, किंतु कोई भी अधिक दिन नहीं रहती। कोई कोई तो बहुत ही स्वल्प समय तक रहती है। जैसे कि तुम लोगों की पढ़ी हुई पुस्तक का परीक्षा के पूर्व एक बार पन्ना उलट जाने से ही काम चल जाता है।